प्राउट की इतनी ही नहीं ट्रेड और कॉमर्स के बारे में भी प्राउट की अपनी प्लेंट अभी कैपिलिस्टिक सिस्टम में शोशंग इसलिए बढ़ता है कि इसमें बिचॉलिये होते हैं इसलिए कंजुमेबुल उप्योगता कि जितनी चीजें हैं उसको कोपरेटिव को दे देना होगा इसके होने से लोगों को जो समान मुहिया होगा उसी ट्रेड पूर होगा और उसका लाब अधिक सदिक लोगों को में होगा इस ट्रेड कॉमर्स में प्राउट का चिंतन है कि टेक्शेशन इंकम टेक्स बिल्कुल हटा देना चाहिए क्योंकि इंकम टेक्स से जितना कलेक्शन होता है उसके मैनेजमेंट तो उससे ज्यादा ही खर्च होता है इसलिए टेक्शेशन प्रोडक्शन लेवल पर ही लगा दिजिए जहां चीजे पैदा हो रहे हैं वही लगा दिए उसके लिए अलग से डिपार्टमेंट बनाने के अफिर्टा नहीं है बैंकिंग कोपरेटिव सिस्टम को दे दिए और फेडरल बैंक स्टेट कंट्रोल है इस प्रकार से ट्रेड और कॉमर्स में भी एक नए नया चिंतन है इसके बाद प्राउट की एक खास जिस्ष्टा है इकिनॉमिक डाइनमिक्स गती जितनी है उसमें स्थिर्टा भी है गती स्थिर्टा गती स्थिर्टा यह इसका गती का सिध्धान्त है जब समाज चलते चलते पाउज की अस्था में स्थिर्टा की अस्था में पहुंचता है तो वहां शोशन बढ़ जाता है और जब यह इतना लंबा होगा लोगों की तक्रीफ उतनी ही लंबी है इसलिए प्राउद का चिंतन है इसके लिए इसके फर्स्ट फेज में लोगों की मिनिमम गरंटी दे देने से और क्राय शक्ती बढ़ने से जो पैसा ये स्खीरता की आउस्था में गतिरूद पैदा कैसे होता है कि जो पैसा बजार में गया और समय पर लोटा नहीं और पैसा जिसके हाथ में उसको रोक लिया तो प्रॉडक्शन रुप जाएगा बजार में माल पहुँचेगा नहीं त्द्री बंद हो जाएगी इसलिए प्रॉड मानता है त्देन मनी रॉडिंग पैसा चलता रहा इसलिए प्रॉड्टी स्थिक कर इकनोमिक डैनोमिक्स का इसल्बसे बड़ा ये है ठीप ध Ara डालिंग पैसा कही जमान भूए पुन्जी बादी बेवस्था में पैसा जमा होने की संभावना हो जाती है पैसे वाला अगर शेयर फ्लोट कर देगा पैसा निकाल दिया तो बजार चलने लगा पैसा रोक लिया तो बजार बढ़िया इसलिए विश्व के सामने आज कि कोई और दूसरा चारा नहीं प्रावतेष्टिक सिस्टम अपनाने के सिवा इसलिए इसको अपना करके ही विश्व का समधान हो सकता है अगला इसका विशेष्टा अगनी विशेष्टा इसकी है इसलिए प्राउत बिश्वास करता है कि देसेंट्रलाइज आर्थिक दवस्वास का लास्ट है इसका इकनोमिक डिमोफ्रेसी आर्थिक प्रजातंग आर्थिक प्रजातंग एक निया शब्द है इसमें प्रजातंत्र का आदमी मतलब समझता है यह हमने हमको बोट डालने का अधिकार हम स्वतंग रहें जिसको चाहें बोट दें क्योंकि मनुष्य जब से इसमें चिंतन आया स्वतंत्रता की इसकी खोजारी हुए और पहला पोलिटिकल चिंतन वेस्ट में हुआ अरिस्टोटल के द्वारा हम मनुष्य को इस रूप में देखा कि मनुष्य एक राजनीतिक जीव है वही चिंतन टारा देने देने विख्षित होते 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 पर 0 कि इसके अगर राजनेयतिक आउशक्तां की अधिकारों की अगर तृुप्ती हो जाएगी उसका नेती राजनेतिक प्रजातंत्र मिला, एडल्ट फ्रेंचाइज मिला, हमारे सब के 18 साल से उपर, सब के नौजवान लड़के लड़कियों के हाथ में अधिकार है कि हम जन्द प्रत्मी दीच हुने, तो हमको सुख्य हो जाना तरही है तो हम अगर हम राजनेतिक प्राणी है, तो ये तो हमको अधिकार मिल गया, हमको सुख्य हो जाने पर है, हम क्यों नहीं सुख्यी है। दूसरा एक वर्ग किंतकों का हुआ, उसने हमारे रोग को डाइग्नोज किया, कि मनुष्य एक आर्थिक प्राणी है। इसके अगर आर्थिक अधिकारों की रक्षा कर लिया, ये सुख्य हो जाने। ये दोनों विचारों के रूप बीच में मनुष्य का भाग्य आज तक किस्था चला है। प्राउत प्रनेता ने देखा कि मनुष्य ना राजनेतिक प्राणी है ना आर्थिक प्राणी है। मनुष्य एक डैवी प्रक्रिया से प्रमात्मा की किरपा से मनुष्य का शरीट और चिंतन करने वाला मन लेकर के प्राणी है। जिसमें आर्थिक और समाजिक और आजनेतिक एक्षाएं नहीं बलकि अन्य बहुत सारी अकंशाएं हैं। लेकिन इस धर्ती पर रहने के लिए उसको अर्थ की ही आव सकता है। वो सुखी केवल पांचवे साल मत्दान देने से नहीं हो जाएगा। मत्दान देने के बाद घर पहुंचेगा अगर भोजन नहीं मिलेगा तो दुखी हो जाएगा उसे जादा। इसलिए प्राउद का सोचना है कि राजनेतिक प्रजातंत्र से जादा जरूरी है आर्थिक प्रजातंत्र। प्रजातंत्र अब तक की सबसे अच्छी ब्यवस्था आवस्थ्य है। लेकिन आर्थिक प्रजातंत्र के अभाव में राजनेतिक प्रजातंत्र किसी देश में और बिश्व में ब्यवस्था नहीं ला सकते। हर व्यक्ति के हाथ में आर्थिक अजिकार। अगर आर्थिक गुलामी रही आदमी को, तो राजनेतिक प्रजातंत्रता किसी काम की में है। हम पिछले छे दशक से अधिक से राजनेतिक आजादी लिए घुम रहे हैं। लेकिन आर्थिक मुद्दों पर हम अभी भी महसूस करते हैं कि हमारी आर्थिक जिलामी। इसलिए प्राउद का चिंतन आर्थिक प्रजातंत्र का एक बहुत ही बेवादिक चिंतन है। कि अगर हम राजनेतिक प्रजातंत्र के साथ साथ आर्थिक प्रजातंत्र पर भी अगर चिंतन करें। तो कि एक नया कौंसप्ट है नया चिंथे हैं किस्ति जब हम इश्कण पर प्रकास जा लेंगे विस्तार से कि तो इस पर विस्तित इसकी वयक्या करेंगे लेकिन एक बात अवस्य है कि आर्थिक प्रजातंत्र के बगेर राजमेंतिक प्रजातंत मुलिहीन है राजमें प्रजातंत्र है हर आदमी के हाथ में आर्थिक अधिकार तभी जीवन सुख में होगा कि समाज में शांति और अमंचेन होगा और देश अपनी उन्नत अवस्था को प्राप्त करेगा इसलिए प्राउद के इन सिभ्धांतों को अगर हम देरे देरे समझें और अपनाएं तो हम बेहतर भविष्य की और तरफ अपने समाज और देश को लाएंगे और हम मैसूस करेंगे इस दुनिया में आ करके हमने कुछ खोजा तभी हमको बिला इसलिए प्राउद बगेर खोजे हुए नहीं मिलेगा आओ खोज जारी रखें